Media, social media, T V, news सभी में देख के ऐसा माहौल क्रिएट हो गया है कि cholesterol सबको अपना दुश्मन की तरह नज़र आता है। लेकिन आप इसके पीछे की साइंस समझिए। cholesterol हमारे शरीर का इम्पोर्टेंट हिस्सा होता है। बिना cholesterol के हमारी लाइफ का, हमारे शरीर का बहुत सारा फंक्शन काम ही नहीं कर पाएगा। cholesterol हमको नॉर्मल रूटीन फंक्शन के लिए चाहिए ही चाहिए होता है। अगर हमारे शरीर की आधारभूत बेसिक यूनिट की बात करी जाए, सेल यानी कि कोशिका, उस कोशिका के ऊपर जो लेयर होती है, मेम्ब्रेन होती है, वो cholesterol की मदद के बिना बन ही नहीं सकती है। बहुत सारे हार्मोन्स जिनमें जो शुरुआती प्रक्रिया जो होती है वो cholesterol के बिना पूरी नहीं हो सकती। ये सच है कि cholesterol की मात्रा अगर ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ जाए तो वो हमारे शरीर को नुकसान करना शुरू कर देती है। लेकिन cholesterol को पूरी तरह से दुश्मन मानने से पहले आपको ये समझना होगा कि cholesterol के पूरी प्रक्रिया किस तरह से होती है और शरीर में ये किस तरह से काम करता है और कब ये दोस्त ही हमारा दुश्मन बन जाता है, आपको ये समझना होगा। cholesterol मुख्यतः हमारे शरीर में लीवर में बनता है। cholesterol का अस्सी प्रतिशत हिस्सा लीवर में बनता है, बाकी बीस परसेंट हिस्सा हमें खाने से मिलता है, जैसे कि animal products, meat, chicken, eggs, इनसे ज़्यादातर मिलता है। इसके अलावा लोग जो अल्कोहल पीते हैं या जो लोग बहुत ही ज़्यादा रिफाइंड शुगर खाते हैं, वो शुगर भी बाद में जाके किसी तरह से फैट में कन्वर्ट होना शुरू हो जाती है। तो ये बाद में जाके लीवर में इकट्ठे होके ये सब मिलके एक प्रोटीन होता है, प्रोटीन के साथ मिलके लाइपोप्रोटीन बना लेते हैं, एक पूरा पैकेज तैयार हो जाता है। क्योंकि ये पूरा पैकेज बनने के बाद ही ये खून में जा सकता है, इससे पहले नहीं। जब ये प्रोटीन का पूरा पैकेज बन जाता है तो ये खून में आके हमारे शरीर की हर एक कोशिका तक पहुंचता है। कोशिका तक पहुंचने के बाद उसको ये एनर्जी प्रोवाइड करता है ताकि शरीर की हर एक कोशिका अपना जो उसको असाइंड काम है वो कर सके। लेकिन जब यही फैट ज़्यादा अमाउंट में बन जाता है, ज़्यादा अमाउंट में अवेलेबल होता है, तो ये हमारी कोशिकाएं हैं उस एक्सेस फैट को स्टोर करना शुरू कर देते हैं और तभी से ये जो हमारा cholesterol जो दोस्त है वो दुश्मन की तरह काम करने लग जाता है। अब क्या होता है कि जब ये cholesterol ज़्यादा अमाउंट में बढ़ता है तो ये हमारे धमनियों में जाके जमा होना शुरू करता है, हमारे ऑर्गन्स में जाके आसपास जमा हो जाता है फैट की फॉर्म में, और ये प्लाक बनाता है। प्लाक का मतलब जिसको बोलते हैं थक्के जमना। जब ये थक्के हमारी शिराओं में, धमनियों में बनते हैं तो इसको बी पी बोलते हैं। जब हाई बी पी होने लग जाता है यानी कि ब्लड प्रेशर जो है आपका ज़्यादा बढ़ने लग जाता है, इसको हम हाइपरटेंशन कहते हैं। जब ये दिल की धमनियों में दिक्कत करने लग जाता है तो हार्ट अटैक जैसी दिक्कतें शुरू हो जाती है। और जब ये दिमाग की धमनियों में दिक्कत करता है तब ये दौरे के रूप में अपना विकराल रूप दिखाता है।
कितना कोलेस्ट्रॉल हमारे शरीर में है ये जानने के लिए हमको एक टेस्ट करना पड़ता है, जिस टेस्ट का नाम है लिपिड प्रोफाइल। और उस लिपिड प्रोफाइल में कॉम्बिनेशन होता है अलग अलग तरह के कोलेस्ट्रॉल का जानने का कि कौन सा कोलेस्ट्रॉल कितनी अमाउंट में है। इस लिपिड प्रोफाइल में एक टोटल कोलेस्ट्रॉल होता है, एक होता है L D L low density lipoprotein, एक होता है H D L, V L D L और ट्राइग्लिसराइड। जब हम एल डी एल की बात करते हैं तो ये बुरा कोलेस्ट्रॉल होता है क्योंकि ये हमारी खून की जो ब्लड वेसल्स हैं उनके अंदर जमना शुरू हो जाता है और प्लाक बनाना शुरू कर देता है। एच डी एल है, ये हमारा दोस्त है, एच डी एल हमारा दोस्त लाइपोप्रोटीन है। ये ये एक रिसाइकलर की तरह काम करता है। शरीर के जो पेरिफेरल हिस्सों में जो भी फैट जमा होता है, शिराओं में, धमनियों में जो फैट जमा होता है, ये उसको ले जाके लीवर तक वापस ले जाता है, रिसाइकल कर देता है उसको। और रिसाइकल होता है तो फिर इसकी प्रोसेस वहाँ पर दोबारा से शुरू होती है। वी एल डी एल जो होता है ये एल डी एल से भी ज़्यादा खतरनाक होता है क्योंकि ये वेरी लो डेंसिटी का होता है और इसलिए ये हमारी ब्लड वेसल्स में ज़्यादा आसानी से जम जाता है और आसानी से ये प्लाक बना के बहुत बुरा रूप दिखा सकता है, इसलिए ये भी बैड कोलेस्ट्रॉल है। इन्हीं का भाई बंधु है ट्राइग्लिसराइड। ट्राइग्लिसराइड उन लोगों में ज़्यादा होता है जिनके अंदर मोटापा ज़्यादा होता है, जिनके अंदर थायराइड की प्रॉब्लम होती है, डायबिटीज़ की प्रॉब्लम होती है या और लंबी क्रॉनिक डिजीज़ होती है लीवर से रिलेटेड, उन लोगों में ये ट्राइग्लिसराइड की प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होती है। ट्राइग्लिसराइड का सीधा सीधा लेवल इस बात पर भी निर्भर करता है कि आप कितना ज़्यादा मात्रा में जो फैट है वो खा रहे हो। अब इनकी नॉर्मल वैल्यू के बारे में जानते हैं कि इनकी नॉर्मल वैल्यू कितनी होती है। ये जो मैं वैल्यू बता रहा हूँ, ये मैं बता रहा हूँ कि एक आम जो नॉर्मल इंसान हो उसमें इनकी वैल्यू इतनी होनी चाहिए। टोटल अगर कोलेस्ट्रॉल की बात करी जाए तो ये एक सौ अस्सी से नीचे होना चाहिए। अगर एल डी एल की बात करी जाए तो ये एक सौ बीस से नीचे होना चाहिए और अगर ट्राइग्लिसराइड की बात करी जाए तो ये एक सौ पचास से कम होना चाहिए। और जो हमारा दोस्त लाइपोप्रोटीन है इसकी वैल्यू चालीस पैंतालीस से ऊपर होनी चाहिए। ये जो रेंज है ये lab to lab, country to country vary करती है। वो अपनी रेंज बताते हैं कि हमारा टेस्ट इस रेंज तक का ये बताता है, तो आप में ये नॉर्मल है या अबनॉर्मल है। जब ये टोटल कोलेस्ट्रॉल और एल डी एल और इनकी बात करी जाती है, जो हमारे बैड कोलेस्ट्रॉल है, तो जिन लोगों में दिल की बीमारी है या और कोई बीमारी है उनके अंदर ये जो वैल्यू है थोड़ी और नैरो करने की कोशिश करते हैं ताकि किसी तरह का नुकसान ना हो। ऐसा माना जाता है, ऐसा रिपोर्ट्स बोलती है, एक्सपर्ट्स का कहना है कि जब पैंतीस साल से ऊपर की उम्र हो जाए तो lipid profile test हर पाँच साल में करवाना चाहिए अगर आप नॉर्मल हैं तो। लेकिन अगर आपको किसी तरह की दिक्कत है तो अपने डॉक्टर के अनुसार आपको जल्दी टाइम से करवानी चाहिए, अदरवाइज़ एक साल के अंदर तो ये करवाना ही करवाना चाहिए।
जो प्रोफाइल है इसको करवाने से पहले फास्टिंग होना ज़रूरी है या नहीं है, ये आजकल थोड़ा सा विरोधाभास वाली बात हो रही है, क्योंकि अभी जो नई टेक्नोलॉजी आ रही है धीरे धीरे उसमें फास्टिंग की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन जब आपको डॉक्टर आपको बताता है लैब वालों की रिक्वायरमेंट के हिसाब से अगर फास्टिंग पे जाना है, इसका मतलब ये है कि आपको नौ से बारह घंटे तक कुछ खाना नहीं है, सिर्फ पानी, यानी कि पानी के अलावा और कुछ नहीं लेना है। उसके बाद जब टेस्ट हो जाएगा तभी आपको कुछ खाना पीना होगा। सिंपल सा एक टेस्ट है, आपका सैंपल लिया जाए, ब्लड का सैंपल लिया जाएगा और उसी को प्रोसेस करके ये टेस्ट की आपको रिपोर्ट दी जाएगी। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। अगर आप नए हैं तो हमें सब्सक्राइब करके मोटिवेट कर दीजिएगा और पुराने हैं तो जाते वक्त लाइक कर दीजिएगा। Thank you so much.